चलो कुछ और सॉलिट शेप्स के बारे में जानते हैं एक कोन क्या होता है? आइसक्रीम कोन, चिमनी और जोकर की टोपी यह सब वस्तुएं कोन की शेप में होती हैं कोन में एक प्लेन फेस होता है जो उसका अधाल होता है कोन में एक खुमावदार फेस होता है कोन में एक वर्टेक्स और गोल किनारा होता है जहां गोल फेस प्लेन फेस से मिलता है चलो आइसक्रीम कोन को फिर से देखते हैं इसमें एक प्लेन फेस, एक घुमावदार फेस, एक वर्टेक्स और एक किनारा है सिलिंडर क्या होता है? गैस सिलिंडर, धागे की रील और लकडी का लठा यह सब सिलिंडर की शेप होते हैं एक सिलिंडर की दो फेस, एक उपर और दूसरी नीचे, दो किनारे होते हैं और कोई वर्टेक्स नहीं होता लकडी के लठे को फिर से देखते हैं इसमें दो फेस, दो किनारे और कोई वर्टेक्स नहीं है स्फियर क्या होता है? ग्लोब, फुटबॉल और एक उनी गेंद की शेप स्फियर की तरह होती है जो वस्तुईं गेंद की शेप में होती हैं उन्हें स्फियर कहा जाता है स्फियर में केवल एक घुमावदार फेस होता है जाहिर है स्फियर में कोई किनारे और वर्टिसीस नहीं होते गेंद में किनारे नहीं होते यह चारो ओर से चिकनी है क्या आप स्फियर के कोई उधारन के बारे में सोच सकते हैं? अब यहाँ खेल खेलते हैं क्या आप इन वस्त्रों की solid shapes पता लगा सकते हैं? मैं आपको एक हिंट देती हूँ. इन में से अधिकतर वस्त्रों में एक से अधिक solid shapes हैं. ऐसे और खेल हमारी वर्कशीट में पाएं. ज अबसे से अभड़ एक देना में पाएं. झाल झाल